नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel examanubhav पर। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे mukhya sevika परीक्षा। हाँ फ्रेंड्स, ये अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि UPsssc की तरफ से 24 सितंबर को ये एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था दो पालियों में। एक दिवस में हुआ था एग्जाम। और यहाँ पे लगभग यहाँ पे बात करें कि पैंतालीस हज़ार अभ्यर्थियों को पैंतालीस हज़ार सात सौ नब्बे लगभग यहाँ पे हम बात करें कि छियालीस हज़ार कह लें अभ्यर्थियों को यहाँ पे मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए एडमिट कार्ड जारी किए गए थे। उसके बाद यहाँ पे जो अभी हाल फिलहाल के जो न्यूज़पेपर आए हुए हैं उसमें आपने पढ़ा भी होगा, तो ये जो ऑफिशियल डाटा है पैंतीस हज़ार कैंडिडेट ही परीक्षा में सम्मिलित हुए हैं। तो यहाँ पे एक अच्छा खासा गैप है जो आप लोगों के लिए जिन्होंने एग्ज़ाम दिया उनको थोड़ा सा बेनिफिट देगा, क्योंकि पैंतीस हज़ार कैंडिडेट ज़्यादा नहीं होते हैं। और यहाँ पे पैंतीस हज़ार कैंडिडेट और पद भी यहाँ पे अच्छे छब्बीस सौ तिरानवे लगभग सत्ताईस। और यहाँ पे हम बात ये भी कर लें कि ये जो पैंतीस हज़ार कैंडिडेट सम्मिलित हुए हैं, पैंतीस हज़ार कैंडिडेट सम्मिलित हुए हैं और यहाँ पे दो पालियों में एग्जाम कंडक्ट करवाया है आयोग ने। तो यहाँ पे जो पैंतीस हज़ार कैंडिडेट अभ्यर्थी ने एग्जाम दिया है, यहाँ पे हम बात करेंगे फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट। फर्स्ट शिफ्ट वालों का कहना है कि भैया हमारा एग्जाम टफ था, सेकंड शिफ्ट वालों का कहना है मेरा एग्जाम टफ था। मगर जो मेरा ऑब्जर्वेशन है, आप देखिए मैं किसी का पक्ष नहीं लूँगा ना बायस्ड हूँगा। मैं यहाँ पे फर्स्ट शिफ्ट को टफ कहूँगा तो सेकंड वाले बुरा मानेंगे, या सेकंड को कहूँगा तो फर्स्ट वाले बुरा मानेंगे। तो यहाँ पे जो मेरा ऑब्जर्वेशन, जो मुझे पेपर देख के लगा वो मुझे सेकंड शिफ्ट वालों को देख के टफ लगा। हो सकता है आपको सरल लगा हो, मगर मुझे जो लगा कंपेरेटिवली, क्योंकि जो फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम आया था वो थोड़ा सा दैनिक आपके जो ऑब्जर्वेशन के क्वेश्चन थे, थिंक बेस्ड क्वेश्चन थे, तो वो वहाँ पे थे। और यहाँ पे मैक्सिमम कैंडिडेट ने 90 तक अटेम्प्ट किए हैं फर्स्ट शिफ्ट में। सेकेंड शिफ्ट में 87 मैक्सिमम, जो यानी कि ये मैक्सिमम कैंडिडेट नहीं, मैक्सिमम क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, ये मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का एक एवरेज कैंडिडेट की बात कर रहा हूँ, जिसने तैयारी की है। जिसने नहीं पढ़ा है तो वो तो फिर अटेम्प्ट करने के लिए हंड्रेड परसेंट भी अटेम्प्ट किए हैं, उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। जिसने तैयारी की है, सीरियस होके थोड़ा सा भी जो अच्छे से पढ़ा है उसकी बारे में, उसके बारे में बात कर रहा हूँ। और यहाँ पे नाइन्टी नाइन्टी क्वेश्चन, नब्बे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और यहाँ पे सत्तासी। तो यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल सरल था और यहाँ पे मैं मान लेता हूँ बीस क्वेश्चन भी गलत किए होंगे आपने, बहुत अच्छी एक्यूरेसी होगी तब बात कर रहा हूँ, नहीं तो चौबीस पच्चीस तो अमूमन हो सकता है सत्ताईस सत्ताईस क्वेश्चन भी गलत निकलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सत्तर क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे हो जाते हैं माइनस बीस करने के बाद। उसके बाद यहाँ पे one by fourth minus marking था, तो यहाँ पे बीस क्वेश्चन हो गए, तो चार से डिवाइड कर ले तो पाँच नंबर ऐसे मोटी मोटा हो जाता है आपका, तो पाँच नंबर और कर लें माइनस तो पैंसठ आ जाता है। तो जिन्होंने नाइन्टी किया है फर्स्ट शिफ्ट में तो पैंसठ पे आ रहे हैं वो।
और अब सेकेंड शिफ्ट की बात कर लूँ तो सत्तासी क्वेश्चन जिन्होंने किया है भाई उनमें टफ था, और जो जिन्होंने सत्तासी अटेम्प्ट किए हैं क्वेश्चन वहाँ पे तुक्का मारने के बाद वो सत्तासी पे पहुँचे हैं। मगर जिन्होंने, जिनको क्वेश्चन आ रहे थे, जिन्होंने रिस्क नहीं लिया है, उन्होंने तो बयासी अस्सी तक ही अटेम्प्ट किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जिन्होंने सत्तासी किए हैं तो उनके क्वेश्चन भी चौबीस तक माइनस हुए हैं, गलत निकले हैं। तो यहाँ पे आप चौबीस गलत निकले हैं तो उसके बाद माइनस कर लें तो लगभग तिरसठ पे आ जाते हैं। आप तिरसठ के बाद भी माइनस करेंगे आप कितने हो गए, यानी कि छः क्वेश्चन, तो लगभग लगभग यहाँ पे सत्तावन नंबर के अराउंड आ रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स कि फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट इतना अंतर कैसे, ये पैंसठ आ रहा है। अब ऐसे तो जिन्होंने फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम दिया होगा उनका ही सिलेक्शन होगा, सेकंड शिफ्ट वालों का होगा नहीं। मगर यहाँ पे एक 2019 में यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा नोटिफिकेशन निकाला गया था जिसमें कहा गया था कि नॉर्मलाइजेशन होगा, जो भी आगामी परीक्षाएं होंगी उसमें नॉर्मलाइजेशन मेथड लागू होगा। तो यहाँ पर भी नॉर्मलाइजेशन मेथड लागू होगा, क्योंकि इक्वल करने के लिए पेपर, पेपर का जो लेवल है बैलेंस करने के लिए यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन पद्धति लागू की जाती है। तो दोनों शिफ्ट के हाईएस्ट मार्क्स लाने वाले अभ्यर्थियों को सम्मिलित किया जाता है और उनका बराबर यानी उनके मार्क्स को बराबर करके जितने कैंडिडेट अटेम्प्ट होते हैं, जितने सम्मिलित होते हैं, उनसे डिवाइड किया जाता है। देखिए ये आप तय नहीं कर सकते इनकी क्या ये कैलकुलेशन है, क्योंकि एसएससी का भी आपने देखा होगा जो नॉर्मलाइजेशन का कैलकुलेशन है बड़ा अजीब है, ठीक है। तो ये जो भी निकालेंगे, मगर यहाँ पे जो मेरे अनुसार लाभ मिलेगा सेकंड शिफ्ट वालों को फ़ायदा मिलेगा, भले ही तीन नंबर का ही मिले, दो नंबर का ही मिले, मगर सेकंड शिफ्ट वालों को इसका फ़ायदा मिलेगा नॉर्मलाइजेशन में। तो आप ये मत सोचिए कि जिनके पैंसठ बन रहे हैं फर्स्ट शिफ्ट में उन्हीं का होगा। देखिए यहाँ पे आप अट्ठावन, उनसठ, साठ सेकंड शिफ्ट वाले पहुँच रहे हैं तो आप अपने को सेफ जोन में रख सकते हैं, क्योंकि पेपर का लेवल ठीक ठाक था, मॉडरेट था, बहुत टफ नहीं कि मॉडरेट था, ना कि बहुत इजी था। ऐसे 10% ह्यूमन एरर भी क्वेश्चंस होते हैं कि जो आपसे आते हुए क्वेश्चन गलत कर देते हैं, तो वो भी क्वेश्चन आप यहाँ पे ऐड करेंगे, उसका दंड आपको मिलेगा, क्योंकि आपने गलती की है तो one by fourth minus marking आपको मिलेगी। तो इसको ध्यान में रखते हुए ये जो मेरे अनुसार कट ऑफ दी जा रही है, देखिए कॉमन cut off होगी ना, फर्स्ट शिफ्ट मानना मैं कहूँगा कि फर्स्ट शिफ्ट को ना जोड़ूंगा ना सेकंड शिफ्ट को। यहाँ पे जो मेरे अनुसार, और यहाँ पे ये भी आपको बता दूं कि नॉर्मलाइजेशन, हाँ जिसके आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, पहली चीज़ तो आप मुझे अपने मार्क्स अवश्य सेंड करें, ठीक है, किसके कितने मार्क्स बन रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और टेलीग्राम चैनल पे मैंने पोल डाला है, आप उसे ज्वाइन कर लें कि किसके कितने मार्क्स बन रहे हैं mukhya sevika में, तो आपको वहाँ पे फ़ायदा मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेरे अनुसार cut off जा सकती है अनरिजर्व कैटेगरी की यूआर की बात करें तो यूआर में जो जा सकती है साठ के अराउंड रहेगी, प्लस माइनस दो कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा कैंडिडेट नहीं थे, पैंतीस हज़ार थे और तीन गुना अभ्यर्थियों को भी डीवी के लिए बुलाया जाएगा, लगभग आठ हज़ार अभ्यर्थियों को पचहत्तर सौ। मगर मेरा कहना है उनका तीन गुना, क्योंकि अब इसके आगे और कोई चरण है नहीं और एक मेरिट और जाएगी, हो सकता है इतने ज़्यादा अभ्यर्थियों को भी ना बुलाएं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है, हो सकता है, मगर मैं मान के चलता हूँ, उन्होंने कहा है तीन गुना तो मैं तीन गुना लेके ही चलता हूँ, तब भी आठ हज़ार अभ्यर्थियों को बुलाएंगे। यदि आठ हज़ार अभ्यर्थियों को बुलाते हैं तो यदि जिनके साठ के अराउंड हैं उनको मौका डेफिनेट मिलेगा, और मैक्सिमम कैंडिडेट तो बावन, तिरपन, चौवन ऐसे रेंज में पहुँच रहे हैं। तो जो यूआर के लिए साठ प्लस माइनस दो कर सकते हैं, और यहाँ पे ओबीसी का भी यही रख सकते हैं, प्लस माइनस दो कर सकते हैं, साठ प्लस माइनस दो हो सकता है। मैं ये अपने मुँह से नहीं कहूँगा, वो रिज़ल्ट, क्योंकि जब तक कोई चीज़ ना आ जाए, क्योंकि कहना है काफ़ी लोगों का कि ओबीसी और एसटी, एससी कैटेगरी के कैंडिडेट यहाँ पे ज़्यादा एप्लीकेंट हैं, ऐसा देखिए एप्लीकेंट हैं, मगर इसका मतलब ये नहीं है, हो सकता है उनके ज़्यादा अच्छे मार्क्स हों तो ओवरलैप कर जाएं अनरिजर्व कैटेगरी में। तो ये कहना मैं अपने मुंह से नहीं कहूँगा, मगर जब तक फाइनल रिजल्ट नहीं आता है, कट ऑफ नहीं आती है, तो मैं बराबर लेके चलूँगा इस चीज़ को। एससी के लिए बात कर लूँ फ्रेंड्स, तो यहाँ पे इनका रख सकते हैं छप्पन या अट्ठावन प्लस माइनस दो। ई डब्ल्यू एस भी यहाँ पे छप्पन प्लस माइनस दो रह सकता है। उसके बाद एस टी यहाँ पे पचास के राउंड रह सकता है। एस टी की बात करें, यहाँ पे हम बात कर लेते हैं एस टी की, तो यहाँ पे पचास प्लस माइनस दो। तो ये चीज़ें। और जो फीमेल हैं तो अपने अभी क्योंकि फाइनल कट ऑफ नहीं आएगी, क्योंकि ये है डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है, डीवी होगा, then after that final cut off आएगी, और जो आएगी वो छब्बीस सौ तिरानवे कैंडिडेट के लिए होगी, वो फाइनल कट ऑफ होगी। तो वो कितनी जाएगी, क्योंकि हो सकता है अभी जिसके सत्तर मार्क्स हैं या जिसके पैंसठ मार्क्स है, हो सकता है उस वो एलिजिबल ही ना हो। अभी तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और आपने क्या आपकी एलिजिबिलिटी है, फॉर्म तो डाल दिया आपने, हो सकता है सोशोलॉजी ना हो आपके पास, टिक करने से नहीं होता जब तक आप वैध प्रमाण पत्र आपको दिखाने पड़ेंगे आयोग में, और नहीं दिखा पाते हैं तो आपकी योग्यता निरस्त कर दी जाएगी। तो ये चीज़ें हैं, और कोई जानकारी आती है आपको हमारे चैनल के माध्यम से अवगत कराया जाएगा। वीडियो को लाइक करके साझा कर दें। आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं आप मुझे अवश्य कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और हाँ, कुछ अभ्यर्थी को डाउट है कुछ क्वेश्चंस में तो आपने देख लिए होंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा एरर नहीं है क्वेश्चंस में, एक दो क्वेश्चंस थे जो सौ रुपये लग रहा है, आप ऑब्जेक्शन डाल सकते हैं, पर क्वेश्चन सौ रुपये तो उसे आप डाल सकते हैं, और उसका ऑथेंटिक सोर्स भी आप चाहते हैं तो मेरे चैनल के माध्यम से दे दिया जाएगा। हाँ, आपसे गुजारिश करूँगा टेलीग्राम चैनल को बस ज्वाइन कर लें, तो वहाँ पे आपको सभी प्रकार की अपडेट दे दी जाएगी। Thanks for watching, जय हिंद।